पॉजिटिव रहते रहते, इंस्टेंट नेगेटिव थौट स्काइड में आ जाते हैं और हमें उसका result समझ में नहीं आता कि हमें क्या करना है टेक्नीक्स करते करते, एकदम नेगेटिव बन जाने के बाद हमें क्या करना चाहिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ करोगे एक positive sense में, क्योंकि हर बुराई की एक अच्छाई होती है, हर एक thought अगर negative भी होता है, तो वो positive भी बन सकता है, तो उस negative thought जो आपको उस time एक negativity दे रहा है, आपको उसको एक positive sense में convert करना है, example आपके mind में thought आ रहा है कि मुझे जो प्रमोशन नहीं मुल रहा है, negative thought ये चल रहा है कि जो प्रमोशन मुझे नहीं मुल रही है, अब आपको इसको positivity में बदलना है, तो आप क्या सोचेंगे, मुझे प्रमोशन मिल गया है, I'm happy, I'm very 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 happy मुझे प्रमोशन बिल गया है, ये सबसे easy ritual माना जाता है, हमेशा अपने negative shift को positive shift में change करने का और सारी negativity flush out करने का, try करना and मुझे शेर ज़रूर करना, राधे, राधे